नमस्कार, din bhar ki badi खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूँ अंशिता श्रीवास्तव। इस बुलेटिन में आज बात होगी लखीमपुर खीरी मामले में सामने आई साजिश की, लोकतंत्र को दबाने की कोशिश की। जानेंगे क्यों akhilesh yadav के निशाने पर आई यूपी की डबल इंजन सरकार, क्यों टूटी आप और सपा के बीच गठबंधन की बात। बात करेंगे विधानसभा चुनावों को लेकर तैयारियों में जुटे चुनाव आयोग की, चीन बॉर्डर तक बनने वाली सड़क को मिली मंजूरी की, और बुलेटिन के आखिर में बात महँगाई की। लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। पीएम मोदी का वाराणसी दौरे का दूसरा दिन, जनता को किया संबोधित, बोले आज जितना जरूरी स्वराज उतना ही जरूरी सुराज भी है। सीबीआई और ईडी चीफ के कार्यकाल बढ़ाने वाला संशोधन विधेयक हुआ पेश, केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने राज्यसभा में किया पेश, विपक्ष कर रहा है विधेयक का विरोध। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने मंत्रियों को दी नसीहत, कहा लोकसभा से नहीं चलाएँ अपना मंत्रालय, लोकसभा के अंदर विभिन्न मुद्दों पर सदस्यों के साथ बातचीत करने पर जताई नाराजगी। आज फिर शेयर बाजार में दर्ज हुई गिरावट, सेंसेक्स एक सौ छियासठ अंक की गिरावट के साथ अट्ठावन हजार एक सौ सत्रह अंक पर हुआ बंद, निफ्टी तिरतालीस अंक की गिरावट के साथ सत्रह हजार तीन सौ पच्चीस अंक पर हुआ बंद। तो अब सुर्खियों के बाद बात आज की सबसे बड़ी खबर की। सरकार कृषि कानूनों को वापस ले चुकी है। मोदी सरकार को झुकाने के बाद आंदोलनकारी किसान घर वापस लौट चुके हैं, लेकिन kisan andolan से जुड़ी घटनाओं को लेकर मोदी सरकार अभी भी मुश्किलों में फंसी हुई है। खास तौर पर लखीमपुर खीरी मामले में जहां एसआईटी जांच में किसानों के खिलाफ साजिश के सबूत मिले हैं। तो क्या थी किसानों के खिलाफ साजिश, देखिए ये रिपोर्ट। लखीमपुर खीरी मामला यूपी में भाजपा शासन के दमन पर वो दाग है जिसे आसानी से मिटाया नहीं जा सकता। योगी और मोदी सरकार ने इस मामले को हाशिए पर धकेलने की खूब कोशिश की, लेकिन अब बीजेपी इसमें और फंसती दिख रही है। लखीमपुर कांड में नया मोड़ आ गया है। एसआईटी ने अपनी जांच में पाया कि किसानों पर गाड़ी गलती से या तात्कालिक परिस्थितियों वश नहीं चढ़ाई गई थी, बल्कि इसका पूरा प्लान पहले तैयार किया गया था। किसानों के खिलाफ बड़ी साजिश रची गई थी। जांच में मिले नए सबूतों के बाद एसआईटी ने आरोपियों पर लगाई गई धाराएँ भी बदल दी हैं, जिसके बाद केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी के बेटे आशीष मिश्र समेत चौदह आरोपियों पर अब गैर इरादतन जान लेने की जगह अब किसानों की जान लेने का केस चलेगा। लखीमपुर कांड के मुख्य आरोपी आशीष मिश्र समेत चौदह लोगों पर एसआईटी ने आईपीसी की धाराओं दो सौ उनासी, तीन सौ अड़तीस, तीन सौ चार ए को हटाकर तीन सौ सात, तीन सौ छब्बीस, तीन सौ दो, चौंतीस, एक सौ बीस बी, एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस, एक सौ उनचास लगाई हैं। आपको बता दें कि इसी साल तीन अक्टूबर को यूपी में लखीमपुर खीरी के तिकुनिया में किसानों के काफिले पर एक एसयूवी कार चढ़ा दी गई थी, जिसमें चार किसानों की जान चली गई थी। कृषि कानून का विरोध कर रहे प्रदर्शनकारी किसान लखीमपुर खीरी में बीजेपी के कार्यक्रम का विरोध कर रहे थे।
किसानों के शांतिपूर्ण विरोध को दबाने की ये साजिश अब बीजेपी को भारी पड़ रही है। जो एसयूवी किसानों पर चढ़ाई गई, वो गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी के बेटे आशीष मिश्र मोनू की थी। आशीष मिश्र को इस मामले में गिरफ़्तार किया गया था। किसान और विपक्षी दलों ने अजय मिश्र को हटाने और उन पर भी मुकदमा चलाने की मांग की थी, लेकिन अजय मिश्र टेनी अब भी मोदी मंत्रिमंडल में बने हुए हैं। अब देखना होगा कि इसके बाद पीएम मोदी उन्हें सरकार से बाहर करते हैं या नहीं। जाँच में हुए नए खुलासे के बाद कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने पीएम मोदी से फिर माफ़ी मांगने को कहा है। अगर जाँच पूरी ईमानदारी से की जाए तो किसानों के खिलाफ साजिश के अभी कई और सबूत सामने आ सकते हैं। मोदी सरकार ने किसानों की आवाज़ को दबाने की जिस तरह कोशिश की, उसे लेकर लोगों का गुस्सा कम नहीं हुआ है। वैसे सरकार की रणनीति में अभी तक कोई बदलाव नहीं आया है। वो अपने खिलाफ उठने वाली विपक्ष की आवाज़ को भी दबाने की लगातार कोशिश कर रही है। विपक्षी सदस्यों को सदन में भी मुद्दे नहीं उठाने दिए जा रहे हैं, जिसे लेकर राहुल गांधी के नेतृत्व में एक मार्च निकाला गया। तो क्या कहा राहुल गांधी ने, देखिए रिपोर्ट। संसद के शीतकालीन सत्र के दौरान संसद के 12 विपक्षी सांसदों को निलंबित कर दिया गया था, जिसके बाद से 12 निलंबित सांसद संसद के बाहर धरने पर बैठे हैं। साथ ही विपक्ष राज्यसभा के सभापति के इस फैसले का विरोध करते हुए निलंबन वापसी की मांग कर रहा है। जब विपक्ष की मांग पर सुनवाई नहीं हो रही तो आज विपक्ष ने 12 राज्यसभा सांसदों के निलंबन के खिलाफ संसद से विजय चौक तक मार्च निकाला। इस मार्च में कांग्रेस सांसद राहुल गांधी भी शामिल हुए। विपक्षी दलों ने गांधी प्रतिमा से विजय चौक तक मार्च निकाला, जिसके बाद पीएम मोदी पर निशाना साधते हुए राहुल गांधी ने कहा कि विपक्षी सांसदों के निलंबन को 14 दिन हो गए हैं। जिन मुद्दों पर सदन और विपक्ष बहस करना चाहता है, उन पर हमें बहस नहीं करने दी जाती। जहां विपक्षी सदस्यों की ओर से आवाज उठाने की कोशिश की जाती है तो उन्हें निलंबित कर दिया जाता है। प्रधानमंत्री सदन में नहीं आते, लोकतंत्र को चलाने का ये कोई तरीका नहीं है। इसके अलावा आज राहुल गांधी ने ट्वीट कर भी मोदी सरकार को निशाने पर लिया था। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने लोकतंत्र में बहस व असहमति के महत्व का जिक्र करते हुए मोदी सरकार पर तंज कसा है। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार को ट्यूशन लेने की जरूरत है। राहुल गांधी ने अपने ट्वीट में कहा, लोकतंत्र में बहस व असहमति का महत्व, इस विषय में मोदी सरकार को ट्यूशन की जरूरत है। गौरतलब है कि 29 नवंबर को हुए संसद के शीतकालीन सत्र के पहले दिन राज्यसभा में कांग्रेस और तृणमूल कांग्रेस सहित अन्य विपक्षी दलों के 12 सदस्यों को मानसून सत्र के दौरान अशोभनीय आचरण करने के कारण इस सत्र की शेष अवधि के लिए उच्च सदन से निलंबित कर दिया गया था। अब देखना होगा कि विपक्ष का ये मार्च सरकार पर कितना भारी पड़ता है। केंद्र में जहां मोदी सरकार पर विपक्ष मनमानी का आरोप लगा रहा है, तो यूपी में इसी तरह के आरोप योगी सरकार पर लगाए जा रहे हैं। यूपी में विधानसभा चुनावों का ऐलान एक महीने में ही होना है।
इसलिए यहाँ अब विपक्ष पूरी ताकत से अपनी आवाज उठा रहा है। खास तौर पर सपा योगी सरकार को घेरने का कोई मौका नहीं छोड़ रही है। सपा अध्यक्ष akhilesh yadav ने यूपी की डबल इंजन की सरकार पर जमकर निशाना साधा है। तो क्या कहा अखिलेश ने, देखिए रिपोर्ट। akhilesh yadav सरकार पर एक के बाद एक सवाल दागते नजर आ रहे हैं। विधानसभा चुनावों के ऐलान से पहले पार्टी कार्यकर्ताओं में जोश भरने के लिए अखिलेश पूरे राज्य का दौरा कर रहे हैं। अखिलेश पीएम मोदी के साथ राज्य के सीएम योगी आदित्यनाथ पर भी लगातार निशाना साध रहे हैं। जौनपुर में सपा की विजय संकल्प रैली में पहुंचे सपा चीफ ने सीएम योगी पर तंज कसते हुए कहा कि प्रदेश के मुख्यमंत्री कितने समझदार हैं, उन्होंने मां गंगा में डुबकी नहीं लगाई। वो जानते हैं कि मां गंगा और यमुना नदी का पानी गंदा हो चुका है। अगर चंबल नदी का पानी नदी में नहीं मिलता तो डुबकी लगाने लायक भी नहीं होता। आज जौनपुर में गोमती की क्या स्थिति है ये आपसे छुपा नहीं है। akhilesh yadav यहीं नहीं रुके, उन्होंने आगे कहा कि आज भ्रष्टाचार, महंगाई कम नहीं हो पा रही है, इससे उनके सांसद और विधायक गांवों में घुस नहीं पा रहे हैं। डबल इंजन की सरकार फेल हो रही है। इसके अलावा उन्होंने बीजेपी के लाल टोपी वाले बयान पर पलटवार करते हुए कहा कि भाजपा लाल रंग का मायना नहीं समझती, ये रंग भावनाओं का होता है। इसके अलावा akhilesh yadav ने किसानों के मुद्दे और महंगाई पर भी सरकार को घेरा। उन्होंने कहा कि कृषि कानूनों को मजबूरी में वापस लिया गया, सरकार ने किसानों का अपमान किया है। इन सबके अलावा सपा अध्यक्ष ने दावा किया कि उनकी पार्टी जनता के साथ मिलकर भाजपा को प्रदेश और देश से हटा देगी। इसके साथ ही कहा कि यूपी विधानसभा चुनाव 2022 में समाजवादी पार्टी 400 सीटें जीतेगी। इसके अलावा पीएम के संकल्प वाले बयान पर कटाक्ष करते हुए अखिलेश ने कहा कि भाजपा से चुनावी संकल्प पूरा नहीं हो रहा है तो, तो लोगों को संकल्प याद कराए जा रहे हैं। गौरतलब है कि बीते दिन प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि मैं आपसे तीन संकल्प मांगता हूं, पहला स्वच्छता, दूसरा सृजन और तीसरा आत्मनिर्भर भारत के लिए निरंतर प्रयास। अब akhilesh yadav ने जौनपुर में बीजेपी को जमकर घेरा, साथ ही चुनाव जीतने का भी दावा किया। अब चुनावों में akhilesh yadav को जनता का साथ मिल पाता है या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। यूपी में सपा की ताकत लगातार बढ़ती जा रही है। हालात ये हैं कि हर पार्टी सपा के साथ गठबंधन की कोशिश कर रही है, लेकिन akhilesh yadav की मजबूरी ये है कि हर दल को वो उसके मन माफिक सीटें नहीं दे पा रहे हैं। सीटों को लेकर ही वो कांग्रेस से दूरी बनाते दिख रहे हैं, तो आपके साथ तय हो चुकी बात सीटों के मुद्दे पर आकर अटक गई है। यूपी में सपा के साथ गठबंधन की कोशिश में लगी आप अब सभी सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी में जुट गई है। पार्टी जल्द ही 100 उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर देगी। पहले ही पार्टी 150 लोगों के नाम तय कर चुकी है। आपकी ओर से दावा किया जा रहा है कि इसी महीने के अंत तक यूपी की 403 में से 350 सीटों पर उम्मीदवारों के नाम तय कर लिए जाएंगे। पार्टी अपने दम पर चुनाव लड़ने की तैयारी में है, जबकि इससे पहले आप लगातार सपा से गठबंधन की कोशिश कर रही थी।
आप सांसद संजय सिंह की akhilesh yadav से गठबंधन को लेकर लगातार बातचीत हो रही थी। 24 नवंबर को लखनऊ में दोनों नेताओं के बीच मुलाकात भी हुई, जिसके बाद दोनों ही दलों की ओर से गठबंधन के संकेत मिलना शुरू हो गए। akhilesh yadav ने भी कहा था कि हम आम आदमी पार्टी के साथ संभावित समझौते तक पहुँचने की उम्मीद कर रहे हैं, लेकिन आप और सपा के बीच समझौते की उम्मीद सीट बंटवारे के मुद्दे पर आकर टूट गई। दरअसल आम आदमी पार्टी प्रदेश के आरएलडी के बराबर सीटों पर चुनाव लड़ने की मांग कर रही थी। पार्टी की ओर से शुरुआत में 50 से 60 सीटों पर दावा किया गया था, लेकिन सपा आपको 15 से ज्यादा सीटें देने को तैयार नहीं थी, जबकि आरएलडी को सपा 35 से 40 सीटें देती हुई दिखाई दे रही है। वैसे अभी तक सपा ने इस बात का भी ऐलान नहीं किया है कि आरएलडी को कितनी सीटें दी जाएँगी, लेकिन दावा किया जा रहा है कि जयंत चौधरी और akhilesh yadav के बीच सीटों को लेकर बात बन चुकी है, जबकि आपके दावों को अखिलेश ने मानने से मना कर दिया। इसके बाद आप और सपा के बीच गठबंधन की संभावनाएँ खत्म हो गई हैं। इसके बाद दिल्ली की सत्ताधारी आम आदमी पार्टी ने यूपी विधानसभा चुनावों में सभी सीटों पर उम्मीदवार उतारने की तैयारी तेज कर दी है। आपके बड़े दावों के चलते सपा के साथ उनका गठबंधन नहीं हो पाया। अब पार्टी जल्दी ही सभी 403 सीटों पर उम्मीदवारों के ऐलान की बात कर रही है। वैसे इस समय सभी पार्टियों को जल्दी है, क्योंकि तीन सप्ताह बाद कभी भी चुनाव आयोग यूपी सहित पाँच राज्यों में विधानसभा चुनावों का ऐलान कर देगा। इसके लिए आयोग में बैठकों का दौर तेज हो चुका है। तो क्या है चुनाव आयोग की तैयारी, देखिए। उत्तर प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर, इन पाँच राज्यों में सत्ता हासिल करने के लिए तमाम बड़े छोटे दलों ने तैयारियाँ तेज कर दी हैं और अब खबर है कि विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान जल्द ही हो सकता है। निर्वाचन आयोग बुधवार यानी कल से इन राज्यों का दौरा शुरू करेगा। आयोग के दौरे की शुरुआत पंजाब से हो रही है। आयोग के सदस्य चुनाव की तारीखों के ऐलान से पहले यहां पर तैयारियों का जायजा लेंगे। चुनाव आयोग का अगला दौरा गोवा का होगा। मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील चंद्रा, चुनाव आयुक्त राजीव कुमार और अनूप चंद्र पांडे अगले हफ्ते गोवा और उसके बाद उत्तराखंड के दौरे पर जा सकते हैं। हालाँकि चुनाव आयोग उत्तर प्रदेश के दौरे की तारीखें अभी तय नहीं है, लेकिन संभावना जताई जा रही है कि उत्तराखंड दौरे के बाद आयोग कभी भी यहां आ सकता है। इस बात के संकेत मिल रहे हैं कि आयोग जनवरी 2022 की शुरुआत में चुनाव की तारीखों का ऐलान कर सकता है। चुनाव आयोग ने पाँच राज्यों को नामावलियों के प्रकाशन के लिए एक जनवरी की तारीख दी है। कुछ राज्यों ने एक जनवरी तक संशोधित नामावली प्रकाशित करने की बात कही है। वहीं अनुमान है कि उत्तर प्रदेश पाँच जनवरी तक इसे प्रकाशित करेगा। आमतौर पर आयोग चुनाव की तारीखें घोषित करने से पहले संशोधित नामावली का इंतजार करता है, लेकिन ये अनिवार्य नहीं है। फिलहाल जो संकेत मिले हैं उसके आधार पर फरवरी में चुनाव हो सकते हैं। उत्तर प्रदेश में छह से आठ चरणों में मतदान कराए जा सकते हैं। चुनाव करीब एक महीने तक चल सकते हैं। गौरतलब है कि सभी पाँच चुनावी राज्यों में विधानसभा का कार्यकाल अगले साल 15 मार्च से 14 मई के बीच खत्म हो रहा है। ऐसे में आयोग की कोशिश रहेगी कि 15 मार्च 2022 तक सभी राज्यों में चुनाव संपन्न करा दे। वैसे कानून के मुताबिक चुनाव आयोग विधानसभा का कार्यकाल खत्म होने के छह महीने पूर्व तक कभी भी चुनाव करा सकता है। पाँच राज्यों के विधानसभा चुनावों का ऐलान जनवरी में हो जाएगा। अब सभी राजनीतिक दलों की नजर चुनाव आयोग पर टिकी है कि वो किस दिन चुनावों का ऐलान करता है। नजरें आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर टिकी हुई थी, क्योंकि कोर्ट आज चारधाम यात्रा के लिए तैयार होने वाली सड़क पर फैसला देने वाला था। ये सड़क चीन बॉर्डर तक जाती है, जो सेना के लिए बेहद जरूरी है। तो क्या रहा कोर्ट का फैसला, देखिए रिपोर्ट। चीन से सुरक्षा संबंधी खतरों को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को चारधाम सड़क चौड़ीकरण परियोजना को मंजूरी दे दी है। इससे पहले 11 नवंबर को चारधाम परियोजना में सड़क की चौड़ाई बढ़ाने को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई के बाद अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। कोर्ट ने केंद्र और याचिकाकर्ता दोनों की दलीलें विस्तार से सुनी थी और दोनों पक्षों से लिखित में सुझाव भी देने को कहा था। आपको बता दें कि 12,000 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाली 900 किलोमीटर लंबी चारधाम परियोजना का उद्देश्य उत्तराखंड के चार पवित्र शहरों यमुनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ और बद्रीनाथ तक हर मौसम में कनेक्टिविटी प्रदान करना है। केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से सितंबर 2020 के उस आदेश में संशोधन की मांग की थी, जिसमें चारधाम सड़कों की चौड़ाई को 5.5 मीटर तक सीमित करने के लिए कहा गया था। केंद्र ने तर्क दिया था कि ये भारत चीन वास्तविक नियंत्रण रेखा की ओर जाने वाली सड़कें हैं और इनके राजनीतिक महत्व को देखते हुए उन्हें 10 मीटर तक चौड़ा करने की अनुमति दी जानी चाहिए, जबकि याचिकाकर्ता की ओर से कहा गया कि हिमालय के पर्यावरण की स्थिति खतरे में है। याचिकाकर्ता के वकील ने कोर्ट से कहा कि चारधाम क्षेत्र में भी विकास के नाम पर अंधाधुंध निर्माण जारी है, फौरन इनको रोकने की जरूरत है। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट से चौड़ीकरण परियोजना की मंजूरी मिल गई है। इसके लिए जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली बेंच ने पूर्व न्यायाधीश ए के सीकरी की अगुवाई में एक निगरानी समिति का भी गठन किया, जो समय समय पर इस प्रोजेक्ट की जानकारी सुप्रीम कोर्ट को देती रहेगी। इस निगरानी समिति को रक्षा मंत्रालय, सड़क परिवहन मंत्रालय, उत्तराखंड सरकार और सभी जिला न्यायाधीशों से सहयोग मिलेगा। बता दें कि चीन के साथ हाल के दिनों में बढ़े तनाव के मद्देनजर इस सड़क के जरिए भारतीय सेना को चीन की सीमा तक पहुँचने में आसानी होगी। और बुलेटिन के आखिर में बात बढ़ती महँगाई की। देश में फल और सब्जियों के दाम आसमान छू रहे हैं, जिससे आम जनता का जीना मुहाल हो गया है। लेकिन मोदी सरकार महँगाई को कंट्रोल करती नजर नहीं आ रही है, जिसका असर अब खुदरा महँगाई दर के आंकड़ों पर पड़ा है। नवंबर के जो आंकड़े सामने आए हैं, उसने जनता की परेशानी को और बढ़ा दिया है। तो कितनी फीसदी बढ़ी खुदरा महँगाई दर, देखिए इस रिपोर्ट में। मोदी सरकार दावा करती नहीं थकती कि अर्थव्यवस्था में सुधार हो रहा है। दो साल के बाद देश में बदलाव हो रहा है, विकास की गति बढ़ी है, व्यापार को रफ्तार मिली है। लेकिन सरकार के ये दावे तब खोखले साबित हो जाते हैं जब धरातल पर आंकड़े सच्चाई को बयां करते हैं। बढ़ती महँगाई लोगों का जीना मुहाल करती है, जिसका असर अब खुदरा महँगाई दर के आंकड़ों पर पड़ रहा है। नवंबर में खुदरा महँगाई दर बढ़कर चार दशमलव नौ एक फीसदी हो गई। अक्टूबर 2021 में खुदरा महंगाई दर चार दशमलव चार आठ फीसदी थी। वहीं सितंबर की बात करें तो महंगाई दर चार दशमलव तीन पाँच फीसदी थी, यानी महीने दर महीने खुदरा महंगाई दर बढ़ी है। सरकारी डेटा के मुताबिक सब्जियों के दामों में इजाफे की वजह से महंगाई दर बढ़ी है। अब सरकार तो सब्जियों की बढ़ती कीमतों को वजह बता रही है, लेकिन अगर आरबीआई के आंकड़ों पर गौर करें तो आरबीआई ने खुदरा महंगाई के लिए ऊपर और नीचे दोनों की तरफ दो फीसदी के मार्जिन के साथ चार फीसदी का लक्ष्य तय किया है। लेकिन जून 2021 में महंगाई दर का आंकड़ा रिजर्व बैंक के दायरे से भी बाहर निकल गया था और अब जैसे जैसे महंगाई का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है, उससे माना जा रहा है कि आने वाले महीनों में भी बढ़ती संख्या परेशानी का सबब बनेगी। लेकिन बावजूद इसके ना तो सरकार कुछ करने को तैयार है और ना ही आरबीआई। यहाँ तक कि आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास तो खुद मानते हैं कि आने वाले दिनों में महंगाई बढ़ेगी। इसीलिए आरबीआई ने फिस्कल ईयर 2021 के लिए खुदरा महंगाई दर का टारगेट पाँच दशमलव तीन प्रतिशत पर रखा है। अब सरकार भले ही कितना भी आंकड़ों को क्यों ना बढ़ा ले, लेकिन इस महंगाई का बोझ जनता पर से कम नहीं हो रहा है। तो आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।